इंटरनेट की कार्यप्रणाली। इंटरनेट विभिन्न नेटवर्कों के साथ कार्य करता है। इन सभी नेटवर्कों को समान नियमों के अनुसार कार्य करने की आवश्यकता होती है, अन्यथा वे परस्पर संवाद करने में समर्थ नहीं होंगे। इंटरनेट का प्रबंधन कई संगठनों के समूहों द्वारा किया जाता है। ये संगठन इंटरनेट के कार्य करने के लिए नियमों का निर्धारण करते हैं, जिन्हें प्रोटोकॉल के रूप में जाना जाता है। ये विभिन्न नेटवर्क अपने आंतरिक कार्यों के लिए तो अपने नियमों का पालन करते हैं, परंतु जब वे एक दूसरे के साथ संवाद करते हैं तो उन्हें बेहतर संवाद के लिए सामान्य नियमों का अनुपालन करना होता है। इंटरनेट कैसे कार्य करता है? इंटरनेट को बेहतर तरीके से समझने के लिए हमें इंटरनेट की कुछ अवधारणाओं को समझने की आवश्यकता है। वेब पेज, पृष्ठ। जिन पृष्ठों को हम इंटरनेट पर बनाते हैं, उन्हें वेब पेजेस के नाम से जाना जाता है। वेबसाइट। वेबसाइट वेब पृष्ठों का संग्रह है। ये एक दूसरे से परस्पर जुड़े होते हैं। HTML HTML को हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज के रूप में संदर्भित किया जाता है। यह एक भाषा है जिसका उपयोग वेबसाइट के रचना के लिए किया जाता है। HTTP hypertext protocol. HTTP परिभाषित करता है कि संदेश कैसे प्रारूपित और प्रसारित किए जाते हैं और वेब सर्वर्स व ब्राउज़रों को विभिन्न निर्देशों की अनुक्रिया स्वरूप क्या कार्यवाही करनी चाहिए। Web browser. Web browser internet से जुड़ने में हमारी सहायता करता है। वेब पृष्ठों को देखने के लिए हमें वेब ब्राउज़र की आवश्यकता होती है। एक वेब ब्राउज़र एक प्रोग्राम कार्यक्रम है जिसका उपयोग वेबसाइटों को देखने के लिए उपयोग किया जाता है। Mosaic National Centre for Super Computing Application NCSA द्वारा विकसित किया गया पहला वेब ब्राउज़र था। सामान्य वेब ब्राउज़रों में Microsoft Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox और एप्पल सफारी सम्मिलित हैं।